फ्लाइट अटेंटन्ट का काम कर चुके हैं ये नौ टीवी स्टास। list का नाम देखो जाएंगे स्टन्ट। टीवी दुनिया में आने के लिए स्टास को खासी मेहनद करने पड़ती हैं। कई स्टास ऐसे भी हैं, जिन्होंने एरलाइन्स में अटेंडिन्ट या फिर एर हुस्टिस का काम किया है. दिपिका ककड हिट टीवी शो ससुराल सिमरका की सिमर, यानि कि दिपिका ककड ने बतौर एर हुस्टिस काम किया है. मुंबई यूनिवर्सिटी से ग्राजुवेशन के बाद उन्होंने नौकरी की, हाला कि स्वास्त संबदनी दिखकोतों के कारण दिपिका ने अपनी नौकरी छोड़ दी और किस्मत देखे, एक टीवी सीरिल के बदौलत वो आज हर घर में पहचान बन चुकी है. हीना खान टीवी दुनिया के सबसे महंगी आक्टरस हीना खान भी एक एर होस्टिस रह चुकी है. हीना ने बतोर एरलाइन अटेंडन अपना करियर शुरू किया और बाद में टीवी दुनिया में आई. सीरिल ये रिष्टा क्या कहलाता है ने तो उनकी जिन्दगी ही बदल थी. धीरज धूपर कुंडली भागी सीरिल के करन लूथरा यानि की धीरज धूपर आज टीवी इंडस्ट्री का एक जाना पहचाना नाम है. दिल्ली निवासी धीरज ने बताओर फ्लाइट अटेंडन्ट एरलाइन में सालों तक नौकरी की थी. उनके लुक्स को देख कई लोगों ने उन्हें एंटर्टीन्मेंट इंडस्ट्री में किस्मत आस्मानी की सला दे और आज वो टीवी दुन्या का एक जाना माना चेहरा बन गए हैं. आमिर अली जाने माने आक्टर सुदीब साहर भी फ्लाइट अटेंडन्ट की दौर पर काम कर चुके हैं. वो कैबिन क्रू मेंबर रहे हैं. वो मुंबई आकर इसी इंडस्ट्री में आगे बढ़ना चाहते थे, लेकिन बाग में सुदीब टीवी दुन्या में आ गए और चा गए. गुंचनवालिया हाला कि अक्त्रस बनने के ख्वा ब के चलते उन्होंने ये नौक्रिड़ी छोड़ी और फिर टीवी दुनिया में पय रखा. उन्होंने केसर का वयांचली जैसे टीवी शो में काम किया है अकांशा पूरी टीवी शो विग्म हर्ता गनेश में माता पार्वती का लीड रोल ने भानेवारी आक्रस अकांशा पूरी भी एक एर लाइन में एर हुस्टस की नौकरी करती थे उन्होंने मदुर भंडारकर की फिल्म कालेंडर गर्ल से डेब्यू किया था बाद में वो टीवी दुनिया में आई और जा गई विजेंद्र कुमेरिया टीवी आक्टर विजेंद्र कुमेरिया टीवी दुनिया में आने से पहले एक फ्राइट एटेंडन के तोर पर काम करते थे उन्होंने सालू तक ये जॉब की लेकिन बादमी आक्टिंग के दुनिया में आ गए और टीवी सीरिल उडान में विजेंदर के रोल सूरज ने उन्हें खासी पहचान दिलाए